Hello everyone, this is Pawan Sharma. बात करेंगे Intraday Stocks For 23rd of June. अगर आप अपने आप को रेगुलरली अपडेट रखते हैं, आपको ये पता है कि मार्केट में सेंटिमेंट्स क्या चल रहा है, आपके डेटा कहाँ बिल्ड हो रहे हैं, तो काफी हद तक आप जो हैं सही ट्रेड ले पाएंगे। एनालिसिस जो है वो सिर्फ चार्ट से नहीं होती, सेंटिमेंट्स को रीड करने से भी होती है। पॉइंट वन। पॉइंट टू, आप जानते हैं एक जो है फेमस टिकटॉकर रहे हैं खैबी लेम, हमेशा वैसे वो यही करते हैं, तो आज आप रिजल्ट देख भी रहे हैं। अगर आपने कल के आर्टिकल्स पढ़े होंगे तो कल के आर्टिकल्स में बहुत बार, कई आर्टिकल्स में लिखा होगा बुल्स आर बैक. तो बुल्स आर बैक सिर्फ बाय करने से नहीं आते हैं। क्या होता है कि जब आपको रियल में बाइंग मिलती है तब आप डेफिनेटली मार्केट के साथ जाइए, अदरवाइज जो आपकी एनालिसिस आपसे कहती है आप उसको फॉलो करें। मैक्सिमम टाइम आप सही होंगे, और अगर थोड़ा बहुत गलत भी हुए तो रिस्क मैनेजमेंट जो है आपको आराम से बचा लेगा। आज की अगर बात करें कल के बारे में और चेक करें, एक और चीज, एक और चीज आप हमेशा कहते हैं, मैं आपसे कहता हूं कि पेशेंस रखें, पेशेंस रखेंगे तो राइट ट्रेड मिलेगा। आज हमें ट्रेड कहां मिला, अगर मैं आपको दिखाऊं पेशेंस के बारे में तो, तो देखिए आपको ट्रेड मिला है समवे क्लोज टू 11 o'clock। कितने देर के बाद में आपको लगेगा वहां तक तो मूव निकल जाती है, आप देख रहे हैं नहीं निकलता। Every day I remind you about this thing that be patience, keep patience. अगर आप ऐसा देखेंगे तो उसके बाद देखिए एक अच्छा सा फॉल आपको मिला और वो भी सिक्योर फॉल। अगर इस टाइम पे अगर आप गलत साबित होते हैं तो बहुत छोटा सा Stop Loss होता है, लेकिन अगर आप यहां पे लेते हैं तो सारा वक्त जो है आपकी हार्ट बीट ऊपर नीचे रहेगी, आप समझ नहीं पाएंगे आप करें क्या। इसीलिए पेशेंस रखना शुरू करें, ज्यादा अच्छे ट्रेड मिलेंगे। दोबारा रीआइट्रेट कर रहा हूं, आपके अच्छे के लिए है, मेरे लिए जो नहीं है। यहाँ इस Stock Market में अच्छी बात पता क्या है, अगर आप लूज करते हैं तो वो पैसा मेरे पास नहीं आता, और मैं लूज करूंगा तो आप उसको अर्न नहीं कर सकते। हाँ ऑफकोर्स अगर आप जो हैं वही ट्रेडर है जहां पे मैं लूज कर रहा हूं, आपने उसी पोजीशन में लिया हुआ है तो अलग बात है, but we never know about that. इसीलिए कोई भी इंफॉर्मेशन मैं आपसे हमेशा कहता हूं कि क्योंकि जो भी मैं आपको इन्फॉर्म करता हूं वो अपने पास्ट एक्सपीरियंस से करता हूं, जो गलतियां मैंने करी नहीं चाहता आप करें। अब आप यहां देखेंगे ये बार बार मार्केट ने आज यहां से जो है बाउंस किया, और अगर आप यहां चेक करेंगे इसी से उसने जो है नीचे की तरफ गिरा। ये सपोर्ट है मार्केट का, दिस इज सपोर्ट. नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे बार बार जो है, if you will see here that is coming around fifteen three eighty. आज की क्लोजिंग है 413 का। तो ये जो लेवल है, ये लेवल जो ट्वेंटिएथ को और सेवनटीन्थ को बिल्ड हुआ था, अगर इस लेवल के बेसिस पे आप ट्रेड लेते हैं तो आपको इस लेवल को ब्रेक होते हुए देखना है, और फिर आपके पास में आराम से जो है 250 का टारगेट नजर आएगा। तो ये लेवल आपको यहां से मिलेगा और आराम से आप जो है इस ट्रेड को ले पाएंगे। आज कहां मिला है आपके पास में, आज यहां मिला है 450 का।
यहां से बार बार यहां से आपके पास में 100 पॉइंट का राइज आराम से मिलेगा, तो यहां पे आपके पास रहेगा 550 का ट्रेड। तो ये लेवल और ये लेवल आपके लिए कल ट्रेड में जो है हेल्प करेंगे निफ्टी। एक और बात, अभी पेन बाकी है, ये मार्केट अब एक्चुअल पेन देगी आपको ट्रेडिंग में। मैंने आपसे पहले भी कहा था, एक अभी तो जो मजा आना था आ गया, अब एक्चुअल पेन शुरू होगा, क्योंकि अब जो स्लो गिरेगी वो आपके पेशेंस को भी टेस्ट करेगी और आपके जो है पॉकेट को भी टेस्ट करेगी। इस टाइम पे अगर आपकी समझ में नहीं आता तो ट्रेड ना लें, समझ में आए तभी ट्रेड लें, क्योंकि कब मार्केट कौन सा टर्न ले लेगी आप भी नहीं जान पाएंगे। इसीलिए पहले रिस्क मैनेजमेंट, बाद में सब कुछ। तो ये ट्रेड हम लेंगे फॉर टुमारो इन निफ्टी। बात करें अगर बैंक निफ्टी के बारे में, बैंक निफ्टी ने आज इस रेंज में ट्रेड किया है पूरा दिन। आपको याद होगा मैंने कहा था आपको जो है थर्टी टू नाइन फिफ्टी के अराउंड रेसिस्टेंस है। तो देखिए ये वो पॉइंट होता है कि स्टॉक जब जो है रेसिस्टेंस होता है और कभी-कभी वॉलेटाइल मार्केट होती है तो ये पॉइंट पे आके आपका Stop Loss हिट हो जाता है कभी-कभी। तो ये पॉइंट आपको याद होगा। इसीलिए मार्केट को भागने दीजिए जहां जाती है, जाती हुई मार्केट में सेल नहीं करना और गिरती हुई मार्केट में बाय नहीं करना। वो जब वापस जाके नीचे आए तभी आपको जो है सेल करना है, और अगर आपको बाय करना तो ऊपर जाने के बाद जब नीचे आए तब आपको बाय करना है। इसीलिए मैं आपके लिए हमेशा ये बनाता हूं। अब आपको रिलेट करना शुरू कर देंगे। तो ये इसलिए बनाया जाता ताकि आपको लगे कि मार्केट को जाने दीजिए, जब नीचे आएगी तब बाय करना है, गिरने दीजिए, जब जो है वापस ऊपर जाएगी तब आपको सेल करना है। तो ये तो आपको नजर आ ही गया होगा कि हमारे पास कहाँ है। ये जो लेवल आप देख रहे हैं ये आ रहा है थर्टी टू सेवन हंड्रेड के आसपास। तो ये आपके हो गया नीचे के लिए सेल, कंडीशन यही रहेगा, फिर मैंने वही बना दिया है और उसमें आपको समझाने की जरूरत नहीं है। ऊपर की तरफ अगर आप देखेंगे तो काफी हद तक जो है आपके लिए यहाँ पे that is coming around thirty two nine hundred, लेकिन अगर सही से बात करें तो थर्टी थ्री थाउजेंड ही मेरे लिए सही रहेगा। इस टाइम अगर मैं ट्रेडर हूं और मुझे कोई ट्रेड लेना हो तो मैं थर्टी थ्री थाउजेंड को ही चूज करूंगा इसके ऊपर जाने के बाद में। हालांकि यहां से दो सौ पॉइंट ऊपर है, but I can take an you can say peaceful trade only after that. ये दो सौ पॉइंट का लालच जो है ना ये आपको ज्यादा नुकसान कर देगा। तो एडवाइस यही है, मैं आपको ये प्रोवाइड करूंगा, नीचे जो टिकर आएगा अभी आप देखेंगे, लेकिन मेरी पर्सनल एडवाइस आपके लिए ये रहेगी और नीचे की तरफ ये रहेगी, और रीजन आपको पता चल ही गया है। और ये जो ड्राइंग मैं आपके लिए बनाता हूं इसको आप आगे से ध्यान रखिएगा, that will win bank Nifty. बात करें रिकैप के बारे में, रिकैप में पहला पिक था हमारा एसबीआई। तो देखिए पहला अगर बड़ा कैंडल होता है तो मैं आपसे हमेशा कहता हूं कि या तो उसके नीचे आने के बाद सेल करें या उसके ऊपर जाने के बाद में बाय करें, या फिर यहां पे दोबारा हिट करें तब आप करेंगे। और जैसे आप यहां देख रहे हैं ना, यहां पे आने के बाद में ये दोबारा हिट हुआ है तब आप बाय करेंगे। तो ये सिचुएशन आपको यहां मिली। हालांकि हमारा सेवन वन फाइव का सेल था, that was here, so as per my level no trade, लेकिन ट्रेड में आपको कैसे लेना बता दिया है। दूसरा वीडीएल में थ्री सॉरी 234 का हमारे पास जो है वो बाय था, वो तो कभी आया ही नहीं। आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं, बहुत अच्छा ट्रेड बनेगा। उसके बाद देखिए हमारा सेकंड टारगेट भी 229 का था, लेकिन 221 तक आया है। हालांकि हमें जो ट्रेड मिला वो 228 पे मिला, तो यहाँ से आपके लिए एक अच्छा ट्रेड बनेगा। तो ये आपके लिए सेल बनेगा। मेरे लेवल के अकॉर्डिंगली अच्छे फॉल के बाद भी ट्रेड नहीं बना। महिंद्रा एंड महिंद्रा में यहाँ पे बना और ऐसे परफेक्ट ट्रेड बन रहा है। और 990 का हमारा सेल था, हालांकि यह 995 है। यहाँ से जो नीचे गिरा हमारा सेकंड टारगेट था 971 का, तो ऑलमोस्ट सेकंड टारगेट हिट हुआ है। अच्छा सर, वो भी पांच पॉइंट एक्स्ट्रा आपको मिल गए हैं। अगला ट्रेड हमारे पास में था दैट वाज विप्रो। विप्रो में भी हमारा सेल था 421, तो ये आपको यहां मिलेगा। देखिए ऑलमोस्ट 420 पे मिला। उसके बाद एक बड़ा फॉल, हमारा जो है सेकंड टारगेट था 412 का, यहाँ पे आपका लो बना 410 का, यहाँ भी आपका सेकंड टारगेट हिट हुआ। तो दो ट्रेड हमारे सेकंड टारगेट, दो trade no trade. Stock selection में हमारा पहला पिक रहेगा हिंडाल्को। हिंडाल्को के अलावा आप जो हैं जेएसडब्ल्यू स्टील भी यूज कर सकते हैं, टाटा स्टील भी यूज कर सकते हैं। सारे के सारे जो हैं मेटल सेक्टर इस टाइम पे ब्रेक डाउन के लिए रेडी है, Breakout के लिए, ब्रेक डाउन के लिए। और यहाँ पे सिचुएशन आप देख रहे हैं टाइट है। 315 के नीचे एक अच्छा सा सेल बनेगा और अगर ये किसी लेवल की वजह से बाउंस बैक करता है तो आप 320 के ऊपर इसको बाय कीजिएगा। लेकिन अगर ये 320 पे भी अगर रेसिस्टेंस फेस करे तो यहाँ पे भी आपका सेल ऑन राइज काफी अच्छा बनेगा। तो दोनों तरफ लेवल अच्छे हैं। इंट्राडे में आप हर रोज अपनी स्टेटमेंट चेंज कीजिएगा, ज्यादा ठीक रहेगा। अगला ट्रेड रहेगा टाटा मोटर्स। इंटरेस्टिंगली टाटा मोटर्स में इस टाइम पे बहुत ज्यादा वॉल्यूम जनरेट हो रही है, बहुत ज्यादा बाइंग चल रही है, वो कहते हैं ना बॉटम फिशिंग हो रही है। टाटा मोटर्स और जो है Punjab National Bank, we can talk about Punjab National Bank later on, लेकिन ये काफी अच्छे जो है रडार में है एफआईआई के, तो ध्यान रखिएगा इनके ऊपर। यहाँ पे हमने इसके लिए पिक किया है। पहली बात तो एक सेक्टर जो है वीक है, आप एमएनएम भी ले सकते हैं। एमएनएम ऐसे बना हुआ है ऑलमोस्ट ब्रेकडाउन के लिए, आप यहां भी चूज कर सकते हैं। यहां 390 के नीचे आपको काफी अच्छा सेल मिलेगा और 395 के ऊपर वापस से आप जो है बाय कर पाएंगे। 390 एक अच्छा सपोर्ट है, कई बार वहां से भागा है। ये ब्रेक होने का मतलब है तुरंत फॉल, और अगर ये वाला जो है ऊपर का लेवल आपका राइट जो हो गया, ब्रेक हो गया, थोड़ी देर इसके ऊपर रुकता है तो आप टाटा मोटर्स में बाय कर सकते हैं। अगला रहेगा हमारे पास में एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक में कल हम इंट्राडे में हो सकते हैं बुलिश रहे हो, आज फिर से बियरिश हो गए हैं, कल फिर से बुलिश मूवमेंट आ सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में अभी तक हम कंप्लीटली बियरिश हैं। ये आपको जब ट्रेड करते हैं तो दिमाग में रखना है, क्योंकि आप इंट्राडे ट्रेडर हैं तो उसको उसी तरह से आपको माइंडसेट अपने आप को ट्यून करना है। आपने समझ में आ गया, ये एक रेक्टेंगल पैटर्न है। रेक्टेंगल पैटर्न में क्या होता है, नीचे का लेवल ब्रेक हो जाता है तो आपके लिए सेल बनता है, और अगर यहां से बाउंस बैक बनेगा तो वापस से अपने जो है अपर लेवल को टच करेगा बाद में अगर ऊपर की तरफ आता है इसको ब्रेक करता है जो कि 640 के ऊपर है, तभी आपके लिए सेल बनेगा। यहां फिलहाल हम क्या करेंगे, या तो हम इस लेवल को बाउंस होते वक्त बाय कर सकते हैं, या फिर आप 630 के ऊपर आप जो है जाएगा तब बाउंस जो है ब्रेक करेगा और उसके होल्ड करेगा, तब आप जो है सेल कर पाएंगे एक्सिस बैंक में। अगला है हमारे पास में आईआरसीटीसी। आईआरसीटीसी जो है एलियट वेव थ्योरी को कवर कर चुका है, एलियट वेव थ्योरी इसको कवर कर चुका है। एलियट इसमें क्या होता है, एक फॉल आने के बाद में यहां पे हमारे पास में जो है एक बॉटम आउट होता है और वहां से जनरली राइज होती है। इसके ऊपर हम स्विंग ट्रेड लेंगे, अभी तो नहीं, अभी तो हम इंट्राडे के लिए पिक कर रहे हैं। स्विंग ट्रेड इसमें बनेगा 550 के अराउंड, 560 से 550 पे। इस टाइम 589 की क्लोजिंग है, तो मैं ये मान के चल रहा हूं कि ये थोड़ा सा नीचे आएगा वापस से, ताकि ये बेस बने और फिर राइज करना शुरू करें। तो इसको अब हम सेल करेंगे कल के लिए, और जब ये नीचे आ जाएगा तब इसको हम बॉटम आउट करके और आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए भी बाय करना शुरू कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, नीचे की तरफ 585 के नीचे हम इसको सेल करेंगे और 595 को ब्रेक होने के बाद में हम जो है आईआरसीटीसी को बाय करेंगे। फिलहाल इंट्राडे के लिए 560 पे 550 के आसपास आता है, तब मैं वापस से आपको स्विंग ट्रेड प्रोवाइड करूंगा आईआरसीटीसी में।